जैसा कि आप सभी को पता है कि Ganesh Chaturthi आ चुका है और उसी के उपलक्ष्य में आज मैंने सोचा कि उस पर कुछ एडिटिंग किया जाए, कोई पिक एडिट करके बनाया जाए ताकि आप भी इसे देख के इस पर्व पर आप अपना भी पिक को एडिट करके बहुत ही खूबसूरत सा लुक दे सकते हैं Ganesh Chaturthi के उपलक्ष्य में। तो आइए देखते हैं इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा। जैसा कि आप मेरे स्क्रीन पर देख सकते हैं, इसके लिए आपको अपने picsart एप्लीकेशन को सबसे पहले ओपन कर लेना होगा, जैसा कि मैंने कर लिया है। और एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद एक बैकग्राउंड, जैसा कि मैंने यहाँ पे एक बैकग्राउंड भी ले लिया है, आप भी अपने अकॉर्डिंग एक बैकग्राउंड ले लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने एक बैकग्राउंड ले लिया है। बैकग्राउंड लेने के बाद अब आगे आपको क्या प्रोसेस करना है वो मैं बताऊंगा। बैकग्राउंड लेना, picsart को ओपन करना, ये सभी चीज़ें बेसिक है, तो इतना आप कर सकते हैं। इसके बाद आपको फिर अपने पिक को एडिट करना है यहाँ से। तो इसके लिए आपको जाना पड़ेगा स्लाइड करते हुए, ये इधर जो है आपका राइट साइड में जो भी ऑप्शंस यहाँ पे मिलते हैं उसको स्लाइड करते हुए देखिए मैं जा रहा हूँ नीचे, तो यहाँ पे हमको मिल रहा है ऐड फ़ोटो का ऑप्शन। तो ऐड फ़ोटो के ऑप्शन को हम जैसे ही क्लिक करते हैं, यहाँ से हम उस पिक को ले लेते हैं। जैसे यहाँ पे मैं एक गणपति का पिक ले लेता हूँ। मैंने यहाँ पे पिक ले लिया। पिक लेने के बाद इसे हम थोड़ा सा इसे हम बड़ा कर लेंगे इस पिक को, ठीक है। यहाँ तक हमने इसे कर दिया और कुछ इस तरीके से इसको एडजस्ट कर देते हैं। यहाँ पे गणपति का पिक एडजस्ट करने के बाद यहाँ पर इसे ऐसे ही हम छोड़ देंगे। इसके बाद हम फिर से जाएंगे उसी ऐड वाले ऑप्शन में। देखिए यहाँ पे ऐड फ़ोटो का ऑप्शन है। ऐड फ़ोटो के ऑप्शन में हम फिर से जाएंगे और यहाँ से हम ऐड फ़ोटो करेंगे और यहाँ से हम उस पिक को लेंगे जो पिक हमें ऐड करना है अपना, या आपको अगर अपना करना है तो आप कोई भी ऐसा पिक ऐड कर देंगे। मैं यहाँ पे किसी सेलिब्रिटी या किसी का भी मैं पिक ले लेता हूँ। जैसे मैं एक पिक यहाँ से सेलेक्ट करके पिक को आपको Png फॉर्म में कन्वर्ट करना होगा, उसका बैकग्राउंड रिमूव करना होगा। अगर आपको बैकग्राउंड रिमूव करने नहीं आता है तो मैं आई बटन पर दे दूंगा कि कैसे उसका बैकग्राउंड आप रिमूव करेंगे। देखिए अभी से ही ये कितना खूबसूरत सा लुक दिखने लगा है। आपको अगर ये बैकग्राउंड कैसे रिमूव करते हैं इसके बारे में मैं पहले वीडियो बना चुका हूँ, आपको आई बटन पर लिंक दे दूंगा, वहाँ से जाकर आप देख सकते हैं। इतना होने के बाद दोस्तों अब आप चाहे तो यहाँ पर स्मोक इफ़ेक्ट दे सकते हैं। जैसे ऐड फ़ोटो में गए, ऐड फ़ोटो में जाने के बाद यहाँ से हम एक स्मोक इफ़ेक्ट ले लेते हैं। जैसे ये इफ़ेक्ट ले लेते हैं।
इस इफेक्ट को लेने के बाद देखिए यहाँ पे इसका बैकग्राउंड ब्लैक है, तो इसको हम ब्लेंड मोड में जाएंगे। यहाँ से स्लाइड करते हुए नीचे जाएंगे तो हमको एक ऑप्शन मिलेगा ब्लेंड का। दिखाते हैं आपको स्लाइड करते हुए। देखिए यहाँ पे ऑप्शन आ गया है ब्लेंड का। वाले ऑप्शन में जाने के बाद यहाँ से हम क्लिक करते हैं और यहाँ पर स्क्रीन का एक ऑप्शन लिखा होता है। स्क्रीन वाले ऑप्शन को हम जैसे ही क्लिक करते हैं देखिए कुछ इस तरीके का हमारा ये स्मोक इफेक्ट दिखने को मिल जाता है। ऐसे ही आप इसको कॉपी कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए इसके लेयर में जाएंगे तो यहाँ से कॉपी करने का ऑप्शन होगा। कॉपी करने के बाद यहाँ पे डुप्लीकेट लिखा होगा। देखिए डुप्लीकेट यहाँ पे लिखा हुआ ऑप्शन जैसे ही क्लिक करेंगे उसका एक कॉपी बन जाएगा। उस वर्जन को आप इधर लगा सकते हैं ऐसे, ठीक है। इतना होने के बाद आप इसको चाहे तो और अच्छे से एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ पे हमने एडजस्ट कर दिया। एक और अगर आप कॉपी लेकर के बीच में लगाना चाहें तो लगा सकते हैं, इसको भी हम यहाँ पे लगा देते हैं, ठीक है, जिससे हमारा ये लुक अच्छा दिखे। अब हम क्या करते हैं दोस्तों, इतना काम होने के बाद हमको फिर से जाना है ऐड फोटो में। फ्लिप यहाँ से नीचे स्लाइड करते हुए जाएंगे। यहाँ पे पहले तो ये सेलेक्ट है इसलिए ये ऑप्शन नहीं आ रहा है। आप इसे कहीं भी टच करके हटा दीजिए, डिसलेक्ट कर दीजिए। उसके बाद प्लस वाले आइकन पे जाइए। प्लस वाले आइकन पे जाने के बाद यहाँ पे आपको फिर से वही ऐड फ़ोटो दिख जाएगा। ऐड फ़ोटो पे जैसे ही क्लिक करेंगे, एक हम यहाँ से Png ले लेते हैं, नाम का लिखा हुआ, ये हम आपको दे देंगे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहाँ से आप देख लीजिए। इसे आप जूम करके ऐसे कर सकते हैं। अब देखिए ये बहुत ही अच्छा सा एक लुक बन गया है। आप चाहें तो अगर आपको नीचे वो स्मोक PNG अच्छा नहीं लग रहा है तो उसे हटा भी सकते हैं, ठीक है। तो एक बार हम हटा के देख लेते हैं कि अच्छा कैसे लग रहा है। इन सभी हम तो शायद से मुझे तो स्मोक PNG के बिना ही अच्छा लग रहा है। तो दोस्तों आप भी ऐसे ही जैसे आपको मन हो स्मोक PNG लगाना चाहे लगा सकते हैं, हटाना चाहे हटा सकते हैं। मुझे ऐसे ही अच्छा लग रहा है तो मैं ऐसे ही बनाया हूँ। और देखिए कितना परफेक्ट हमारा एडिटिंग तैयार हो चुका है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको ये पसंद आया होगा। यदि पसंद आया तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। Thank you.
आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे चैनल help ganga को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ में बेल के आइकन को प्रेस करना ना भूलें। Thank you.